हेलो अग्रिवीट की वर्ड मापका स्वागत है आज हम बात करने वाल है ब्लांट बाइयो कमेश्टी का प्लांट बाइयो के करूंगा जिसमें बहुत सारे most important question में भी discuss करूंगा ठीक है तो सबसे पहले आज हम बात करेंगे इसमें से जो short question होते हैं पांच नंबर के और जो long question होते हैं उन सभी question को हम discuss करेंगे very short question मैंने इस year का discuss कर लिया है यदि आपने वीडियो नहीं देखा है वह मेरी चैनल पर है ग्रिविद की वर्ड चैनल पर अवलेबल है इसका उस वीडियो का link में यह जो part 1 है उसका link में इस वीडियो के description में देदूंगा आप वहाँ पर उसको चैक आउट कर सकते हूं ठीक है तो यह स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने question अगर बात करें तो यहां पर पांच question होते हैं तू कोशन करने होते हैं इक कोशन पांच नमबर का होता है सबसे पह genau question पूछचे गया है विडामिन डी के की स्रोत अबाभ uw के लखसुन का अवन कीजिए विटामिन डी के क्या स्री पर उसका अभाव के लकसन क्या है? यφpuे अगा हैं कि अगらा आपको विटामिन डी न मिले तो आपको क्या problem हो सकती है? अगर आपको विटामिन डी कहा कहा से मिलेंगे उसके शोथ क्या क्या है? वो सब यहाँ पर हम डिसक्रस करने वाले student ठीक है? तो सबसे पहले जो question है यह question हिंदी और इंगलिस दोनों बासा में रहेगा आपको पता ही है कि यह video जो होता है video को पूरा देखिए students आपको यहाँ पर exam में जो में question discuss करूँगा वो question आपको exam में जरूर मिलेंगे आप उन question को heading जरूर याद कर लेना heading heading याद कर लेना ठीक है पूरा नहीं पड़ पाओगे मुझे भी पता है लेकिन heading को focus किजिएगा ठीक है अगर आप heading को जादे फोकस करोगे तो number अच्छे आने की संभावना है को कि चोड़ा discuss करें है पहला question Of vitamin D ठीक है एकम सिंपल सब बता देता हूं vitamin D की कमी से क्या हो जाता है THK Vai कम जों में τα अधी कमज़ोर हो जाती है जिसे हम से जानते हैं यह कहां से मिलता है है संघ्ट को अको फोड़ा साइथ में váz वुड़ा सा यसमों आप में और भी क्या को डिश्कर कर देता हूं थोड़ा सा विटामीञ üstए किबारे में जान लेते हैं विटामीनड विटामिन डी क्या होता है वस हमें गुलंसिल विटामिन है इंड इनिमल्स कहां पाए जाता है प्लांट में पाए जाता है इसके बहुत सारे फंक्षन होते हैं बोडी के अंदर टेक्निकली सुड़ी दा कंसेर्ड़ था हर्मोन्स ठीक है हर्मोन्स कंसिडर कर सकते हैं या हर्मोन्स मान सकते हैं क्यों मान सकते हैं क्योंकि इड़ी के द्वारा सिंतेसित होती हैं संसेलेसित होती हैं जो हमारी स्कीन है उसके द्वारा कहां से सनलाइट से प्रकास से ठीक हैं और प्रकास से भी जो अल्ट्रा वायलेट जो किरन होती है है उन किस्टों के दुवारा ही है क्या होती है हमारी बोडी गैंतर सिंतिसाइज होती है इती तांस पोर्ड बलड यह बलुड जो हुता है एक्षूं जो होता है इसको टार्ट करती है अक्टिवेट करती है और देन उसके बाद क्या करता है इस पैसिप्र सपेशु कुर्ट जो सबस्राइब सिपर इन टारिडेट ऑव तीसु और होते हैं जो यहोंजित उसका यह काम है फीडबैक और रेगुलेशन विटामिन डी जैक्टिवेशन और और प्लाजमा कैल्सियम लेविल बाइदा एक्टिवेटर फॉम्द विटामिन डी लेते हो तो आप क्या हो जाएगा कैल्सियम लेविल जो होता है उसमें गटित हो जाता है ठीक है बट इतना सब्सक्राइब आप यह याद रखें इतना भी आप याद रखेंकि वीटामिन डी एक फैर्ट वससलोबल विटामिन से हैं को हिंदी में देखेंगे मिन इंगलिस में नहीं सोड़ा डिसकस के आए विटामिन डी को अब हमारी इस्टुजियंटाइब हैं जिसे हम खाते हैं और हर्मोन जो हमारे सिरी में बनता है यह वसा में गुलंसीर विटामिन हैं जो लंबे समेसे सिरी को कैल्सियम और फासफोरस्कॉप सोसित करने के और बना रखने में मदद करता है दूनों ही हड्यों के निर्मान के लिए मैं अधफून है में पहले बता कि हड्या मजबूत होती हैं अगर विटामिन की कमी अगर आपके बोडी के अंदर विटामिन की कमी हो जाती है विटामिन वह भी डी की कमी अगर हो जाती है तो आपके हड्या कमजोर हो जाती है आप यहां पर भी देख सकते हैं कि हड्यों से पतर चला कि विटा आप लोग पढ़ लेना इसमें अब ये तो क्या है विटामिन डी का इंट्रोड़क्शन है थोड़ा सा अब विटामिन डी के बारे में हम बात करते हैं कि विटामिन डी के स्रोस क्या है क्या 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 आप खा सकते हो ठीक है कौन कौन से स्रोस है ये आप सकते हो खा तो यहां पर देखते हैं कुछ विटामिन डी से बरपूर होते हैं सबसे अच्छा जो स्रोथ होता है वह सबसे अच्छा जो खाते हैं उसका एग वाला पार्ट जो होता है उसाप पनीर आप खाते हो ठीक है बीफ लीवर में कमातरा ठाप पाए जाती हैं कुछ मस्रूमों में मस्रूम जो बगेरा होता है उसके अंदर भी होती हैं इसके अलावा मैं ऐसा भी सी अधीन को रबैता है अब वितामीन डी से क्या होता है वीमेन डी को मिसे में बोजन में क्म जाएगा कारव ठीक है अदीक ाřिक मातल है जो मेटड्डोरिजम किया किरश होती में होती है व argue सिर एंदत git अगर से पाहर तो यह सब चीज आप लोग पर सकते हो ठीक हैं यह सारी चीजे हिंदी में में लाया हूं आप लोगों के लिए बाकि है लिकेट वगयरा हो जाते हैं अगर लबे समेट हो जाएगी आपकी बौडी के अंदर तो रिकेट होते हैं हद्डे कम जो रहा बच्चों में बिए अ Darren तो नरम हड्यों की स्थिती से जिसे पूरा कहार से ठीक है जा सकता है और उस्ट्यो पॉरोसिस से अलग है जिसे अड्या चिद्यूक्त वंगूर हो जाते हैं इस ती आप परवतिनी हैं तो यह सब चीज है बाकि आप लोग इसके लकसं देख सकते हैं एंडिर्क से सो जाता है वज़न गढ़ जाता है दिल के धड़कन वगेरा है दक्त में कैल्सिम के इस्तर में वरदी के कारण यह सब चीजे स्ट्ट्ट्ट्स आप लोग इसे हिंदी में देख सकते हो ठीग है अब हम बात करेंगे में आने सदाब्स जाएं पार्ण पहलता ह्ताया यह कंगड़ का 에서도 कर्षजियों में होता है जो आइग होता है उसमें आइग हो जो यूझा होता है इसमौर्ट जो र मन होता है उसमें पार जाता है उनका होटे सब ये है बागी हुम बात करें तो इसकी कमी से कौन उल्टर वायलेट होती है जो सूरीयच say में मिलती है जो सुरीयच से में हमारी वादम करती है उसको इप्जूम करती है वह सब लिखा हुआ है ठीक है अब लोग सब चीज़ देख सकते हैं जाता है चिए आपको देखने को मिल जाती है कि पीपल बिदान यह सब चीजें हैं बाकी मेंने व्य बताया था कि बच्चों में यह बीमारी हो जाती है इतना लिख देते आप रिकेटेस हो जाते हैं एजो सब चीजे हैं मैं अभी मैंने बताया था कि बच्चे होते हंके हड्य २ देखा देता हूं कैसे थोड़ा सब बस थाता हूं जातेकि Stacy किस तरह हो जाता है थो ये सब इस तरह की पॉल्बल मुँलें ह אני सब्सक्राइब हो जाते हैं उसका जो बोडि होता है वो कमजोर हो जाता है तो थोड़ी सी यह प्रोबलम है हो जाते है यह आप देख सकते हैं विटामिन डी की कमी से इने इने बड़िटी ओप दो उस्टेर्व मलेश यह फिर डीकेट से ओप चिंदर्न ठीक है यह क्या है कि जो एक डीकेट की तरफ को वह लीड कर जाता है तो यह सब इस्टुजेंट सब देख सकते हो ठीक है आसा करता हूं यह विटामिन डी वाला कोशन आप लोगों को कंफर्म हो गया होगा यह कोशन अगर आता है तो पूरा लिख लीजेगा पांच नंबर देखे जाएगा आपको कोशन ठीक है विटामिन से कोशन जरूर आएगा ठीक है एबी सीडी कोई भी विटामिन सो हो उसके लख्सन जरूर देगो परंश्रर नहीं कि विटामिन डी पूछें है विटामिन अबी पूछ सकते हैं उसकी कमी के कान क्या होता है finals बीमारी हो जाती है उसके शेश्रोत परतके जाना विटामिन बद लगा नहीं विटामिन जो होती है बी एंट सी जो होती है किवार वाटर सुलेबल वीटामिन्स वहती है जो कि एडी एट जो अब इट है पूरा कोशन भी पहले पहला आते हैं सुगर इंवर्जन ओव सुगर क्या होता है ठीक है इसके जैवरासानिक परकě्रियाओं के बारे में बताइए तो इसके केकमिकल र verso े ने इपको पहले तो इसकामिय को प्रस राख और की थो तो मैं आपको बता देता हूं देखो इन वर्जन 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 का उल्टाजी से बोलते हैं दे इन वर्जन ओफ बीट या कैन सुगर यह तो आप चुकंदर की बात करेंगे यह गन्ले की बात करेंगे दा कैमिकल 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 कैमि कि लिए जन ओव बीट किसका इन्वाजन होना स्टुजेंट। चुकंदर का होना या कैन्सुगर का होना इनकी गर्ण्य का होना इजा कैमिकल कन वर्जन ओफ सेकोरोज सेकोरोज इन सोलूसनन इन्टु गुल्कोज एंड फ्रक्टोज ओकि दिस पोसेश इचाइन्सड भाई उच्छ वहाँ ऑब रोटेशन पोलॉराइड लाइट सेंट फ्रू सोलूसन चेंज दौबिए अपर एंगल और रोटेशन अच्छ जो थीक है वह चेंज हो जाता है थीक है और स्वोलॉसन भाद में और चेंज हो कि धे इनवर्जन दान वप इंवर्जन ओफ भी ये कान सुगर इस दा कायमिक अजुकर ऑफ दश्क रोज्ट रोज इन्सॉलूशन इंटु गुल्कोज और फ्रॉक्टोज तो इसे हम क्या बोलते हैं तर इमेजिन ओफ शुगर बोलते हैं अब इसे हिंदी में देखेंगें ह सुगर इन्वर्जन का मिलब क्या होता है जो गुलकोजर फ्रॉक्टर का रासानी रूपांतरन टीक है गुलकोजर फ्रॉक्टर जब कैमिकल रासानी रूपांतरन हो जाता है तो उसको ही क्या बोला जाता है इन्वर्जन और सुगर बोला जाता है यह किरिया ऐसी डिया उस ट सब्सक्राइब तो इसे हैं बाकि अगर आपको पढ़ना है तो इसमें और भी सीज़े पढ़ सकते हैं बड़ डैफिनेशन में आपको बताए दिया आगे थोड़ा सा होर इन्हों ने लिखा है तो इभी दिख लो चुकंदर या गन्य की चिन्दी का सुक्रोज गुलकोज या जो चेंजिंग हो जाता है तो उसी हम किसके क्या बता है सुगर इन्वर्जन को हम घटा सकते बढ़ा सकते हैं किसके दोरा ताप मां जादा कर दो उससे बढ़ियाएगा एसी डाल दो सुगर के अंदर इस डाल दो इस पता हैं अमल अमल लाल दो उससे भी बढ़ियाता है तो यह सब चीजे हैं आप लोग जरू इसको देख लेना अब आप से रियक्सिन पूछी थी तो यह देखो यह सैकरोज है यह फ्रॉक्टोज है ठीक है तो आपको आपने इसी डाला तो यह बढ़ गया तो यह यह आपको यह यह बताया यह पर यह जो लिखा है कि यह पुरी की पूरी हमां से सब्सक्रोज को लिखना था पूरा पूरा प्लसी थी अप्लिक्रोज और अप लोगों से उनुल मजए वह आम पर देख लेना वाइब त्ध का तो यहां अभूछल में उनन सकता हैं सब्सकताएं यह दो को पांच नंबर मिल जाते हैं बाकि यह और आप लिखना चाहो तो इसको लिख लो यहां पर इतना पूरा है लेकिन इतना जरूरत नहीं है मेरे आपको बताया है कि आपको क्यों उतनी पढ़ना है जितना आपके पूछ जाया ठीक है अब हम इंगली से में देख लेते हैं है कि सुगर इंभिजंदा कैमिकल कंवर्जर्श्थ सप्रोज इंटु दब ग्लकोजन फ्रॉट जब स्प्रक्वॉज का इंद रहा तो उसे हम क्या बोलता है मैं उन्हें बता दिया इस पोसेस को हम्हेंश कर सकते हैं पर यह तो बात समझ माती है यह रियक्सन है आप लोग को पढ़ सकते हो यहां से आप लोगों से दो-दो नंबर के कोशन इस च्रेक्टर भी पूछ सकते हैं बागी अभी किरिया है इस सब्सक्राइब करें आपको मिल जाते हैं पास नमर में ज्यादा नहीं लिखना होता है रगी अचारक मत्मत लिखना वाँ पर सभी लिखना सथीखना थोड़ा लिखना चाहिए इस बात थोड़ा ज्यान रखना को इस कोशनमर 13 तार्ड कोशन है पूरब डिसक्स करूंगा कि दिजुकेस आप डर लोक एंड की मैकनींघम नियक्षाhh कि अधियस को जुद कीजिए एक लोग एंड की मैकैसिजम् gonna होता है जो एंज़ाइम में होता है तो हमसे हम सबस्क्राइब कर पात करेंगे एंजाइम क्या होता है एंजाइम किसे कहते हैं एंजाइम हो सकता पहले प्रणों को देख लेते हैं हम बात आती हैं कि यह होता है तो एंजायम एक प्रजायर कोशिका के अंदर पाई जाता है यह क्या है health करता है जो उसको इस पीड़ करता है तेज कर देता है बिना इसके क्या नहीं हो सकता है आपकी रियक्षन खराब भी हो सकती है वह सकती है आल टाइफ को बायो क bacter decl enfinestan of work already all THS biological अब्रॉक nephew seen in the Self आपक चाहना होता है उन्हें किस आफ्सिक 30 पड़ती है एंजम कि आफ हो सकता पड़ती है बीनागवन के बीना ःफो के अप कि नहीं हो कि इन्जाइम पिसक्रोटेन कीए थूर norm एनुस्ट ना ब्लिक मेरत moss होती है तुर्ष उद्थ इतना बहुत देते तो एन्जाइम एनुच्जाइम और बायो क muted नंबायो गेर्टेलाएसस्त जा बायो के डिया माँ णर्ब मibl söyloss जाते हैं जो बायो स्पीड कि बिना से भीना इसके बायोगेमिकल लेक्षन ये तो बंद हो जाती है या बर्बाद हो जाती है यह सब चीजे हैं जो बहूं सकते हैं जो किन्त करने वाले प्रोटीन को कहते हैं यह हैं जैम सब आठारासो अठार में कुन ही नहीं पहली बात किया था प्रकिनों के सुरुत मुक्य तर्शुक्समजीव तो यह पूरा डेफिनेशन आप के लिए कर लीजेगा डिफन डेफिनेशन बहुत जरूरी होता है जो एंजाइम होता है और पाए जाता है को सिका होते हैं प्रोटीन वगेरा होती है यह उत्पेरन जो होता है होता है यह क्या काम करता है जो होता है इसकी के शबूर्चन होती है do यह क्ये अगर वाजबर इंजाइम नहीं है तो क्या होता कि जो वाइए व सकती है कि कि यह आपको सबस्टेंस है कोई पता आते हैं एप एंजयमें ठीक है अब देखों यहां पर कोछिण क्या पुछ जाता है दलोक एंड की मोडल मुस्ट इंपोटन्ट कोशन है पांच नम्बर का कोशन पूच गया है इस कोशन में क्या करना था आपको इसमें आपको एक कॉंसेप्ट था एक मोडल तहों इसको डिसकस करना था दा लोग एनड की दा है पू तिसी टीजा करto's on the active site सबसे पहली बात यह जो लोग एनड की जो है पूति सी 100 है जो किस पर फोसक करता है कर दाइक्टिव साइट पर फोकस करता है दाइक्टिव साइट ओफ एंजाइम है जब वेरी यूनिक ऊगन का वो क्या होता है वेरी यूनिक हो था कि इमेंजनी पजल पीस आफ इमेजन कर सकते हैं कि वह पजल की तरह का को पहली के पहली जो होती है पजल पूझे हो पीस पजल दिख्ञे होगी और वह साथ अभ़ बसा होता है कि अलग-अलग आपने नहीं होते हैं विजर नहीं होते हैं वह शोंगी अन्जार सप्रिखेंग रलते हैं यह क्boy So m eigenlijk वाइड होती को युल को दी consumption मतलब होते हैं अलग दिखना थीक है यह सब आप देख सकते हैं एंजाएं हैं वह चायों है इसस तरह की सविस्टेंस कि जब इस तक constant term किफ्रस्थ्य कि मिल जाएगा तो यह को जाएगा ठीक है यह लोक हो जाएगा अपका ठीक है कि इन तो एक्सव एक्सपिलेच वाया वाई ऑई आप यह लेविल but कि आचेज्चान सबीट शीटि इस पर से कह सकते ओजो यह फिर उड्ह इस तरह से इस ने देट था है एक्टिव साइट है वेस्टेंस है जो इसमें इस तरहे कर बन जाएगा यह लोग हो जाएगा या परुस्क्राइश को सकते हैं को यह उत निए इस तर्व और इस तरहे फटाएगा तो डेट अपशल सकते हैं चुछ नहीं है इसमें साथ लेने हैं तो किसने काम की अधास में नॉबल प्राइज के मेश्टी 1902 में इसको मिला हैं डॉक्टर हरमन इमी को कि हरमन हीमर फीसी फीसर यह सब है मॉमेंट ओफ रॉक यह सब बस इतना आपको देना था पांस नंबर आपको मिल जाते हैं और क्या है कुछ नहीं करना है इसमें अब हम लोग कोशन के बारे में बात करेंगे इस्टुडेंट जो लोग कोशन होते हैं उनके बारे में बात की जाएगा ठीक है अब लौंग कोश्शन अब बार बात होगी जो लौग-कोश्ण होती है आपके हैं यह जोईन कोश्छन पांच निमें से को कौन कितने कोश्ण 3 कोश्ण बिट्र करने च्वेतर नमब्र का है मोस्ट इंपोर्टेंट-पार्ट यह भी आपके अ घुझान का बहुत इंपोर्टेंट पार्ट है जो कोशन यहां पर डिसक्स करूँगा वहां आपको एक्जाम में देखने को मिलेंगे सबसे पहले जो कोशन है कलासिफाइद प्रोटीन ठीक है बेस कंपीजिशन एंड इसक्राइब डिसक्राइब दर फीजिया फीजियोलोजीकल एंड बायोजी हिंदी की बात करें तो हिंदी में लिखा है संगटन गुलंसीलता के अदार पर प्रोटीन को वर्गिक्त करना है जो क्लासिफिकेशन प्रोटीन है उसको संगटन और गुलंसीलता के अदार पर उसका कंपोजिशन क्या है उसका सोलेबिलिटी क्या है उसके बारे में हम बात करेंगे उसका दे का देनी कहा जाए तो पहला जो कोशन है प्रोटीन से हैं तो प्रोटीन को डिसक्स करते हैं पहला जो डेफिनेशन है वह प्रोटीन किसे कहते हैं प्रोटीन जे लाज जे लाज मॉल्यकॉल्स कंसेस्टिंग ओफ एमिन इसीड्स विच और बोडिज एंड द प्रोटीन क्या है प्रोटीन जो होता है जो बना होता है बड़े बड़े मोलेकुल से मिलकर बना होता है जो जिनका नाम होता है अमीनो एसिड ठीक है हमारी बोडी जो सेल्स होती है कोशी का बगेरा जो होती है जो हमारी बोडी है उसके लिए सही तरीके से हमारी बोडी तरीक वो क्या है protein है ओके protein है वो बिना इसके और बोडिदा structure function regulation body cells tissue organs cannot be exist without protein अगर आप structure function regulation की बात करें ठीक है tissue की बात करें और गन की बात करें तो बिना protein के without protein के यह adjust नहीं है एक जिस्ट नहीं करते हैं QUEने का मरलब है अगर आपके बोडिदा protein के अदर नहीं है तो structure सही तरीके से नहीं होगा function और नहीं करें Section और ओड़र yes डेफिनेशन एक बेसिक पॉइंट होता है अगर आपको पता है इसके बारे में तो आप ज्यादर लिख सकते हो तो डेफिनेशन जुरूरी होती है तो प्रोटीन क्या होता है जो लाज मॉलेकुल्स क़ को सब्सक्राइब होते हैं जो हमारी कोर्य की कार्य के लिए अवस्यक होती है इसके बि diferença परोटिन के यांशन के बात तो जो हमसे कोशन पूछ गया है हो सकता है कि आपसे क्लासिफिकेशन प्रोटिन ऑन दर बेसिस ओफ फंक्सन के आदार पर पूछ लाएं तो यह कैटले fraction होती हैics अपको बोटेन होता है ज़्य पूर्टीन होती हैं अग्सों निया वाली यह इलातो है यह सब है ये बाटी प्रोटीन में हुर्मों क्लासिवेटन होते हैं इसटोलमे लिए क्लासिफिकेशन जुन हैं गलोघो इंसे आप तैसario अन्डु औरिसक धूंजूगेटिब एंड ड्राइब सूंपल ओंजूगेटेव एन ड्राइब कर तीन प्रकास से फिर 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 प्रॉटीन होते है only Hydrolysis Hörean सबर्बनो मिऺंवेधलes vis अई मिफितने चाओगा यहां पर केवल tutuaz होता है यह उनदर 열 you तुलो गलोसदी गडुलू मेट चेम प्रजाद होते हैं जो अडे होती हैं दूदím終 Juan तो टेया जो जाते हैं उसके नदिए प्रोटेन सब्सकारा निचिंट इस चाहे हальных जेली इह एमीड हुते हैं अग्रोटोड के पुरेश्ट सब्सक्राइब उसक्राइब लिवर के लिए बाइद लिवर के द्वारा बनता है यह इत्मेंग अब दाश्ची परसेंट ओव डाटर प्रोटीन इन दबलड पूरी बोडी का जो ब्लाड होता है उसका 60 परसेंट कौन सी प्रोटीन होती है आपकी अलबमीन प्रोटीन होती है मैंनी रोल्स निवाती है बह को ब्लाजम देगरी डिग्री मैं टर इन इंटर फेयर विद अब लिवर के इंगी प्रोटीन ब्रेकडाउन देंगी द प्रोटीन लूज लूज वायाय दा किड्नी ठीक है एक्स्फेंट अप्लाजमा वालियों यह सब चीजे अधिल आपका बलड वागेरा कम हो जाता है इसमें किड़िनी बागेरा होती हैं वो लूज़ जाती है सब चीजे वाइद उपोटेन्ट कोजी दा ब्लड अलबॉमीन इनकूलुड़ आपको ह प्रोब्लम हो सकती है कि प्रोबलो मोजसख सथ हैं इस तीज़ा है यह प्रोटीन अगर आपक cią करड़ सब लगर हम अगर आपके पारिक ईंदरल्व रेमारी हो सकती उसक्ति है जिक व्यास हो सकती है वह प्रोटीन से प्रोटीन होती है जो सुध वार्टर होता है उसमें गुलती है बट अगर साल्ट उसमें मिला दिये जाए नमक मिला दी जाए तो वह घुल जाती है कौन कौनची होती है एलफा एवन या गुलोबी मिली जिसे आपका एंट्रों कि एंटी ट्रैप्सीन होती है गुलोबीन हीमोगलोबीन वगेरा है सब चीज देख लेना भी गुलोबीन की यह सब है आपके सामने है ठीक है यह मैंने क्लासिफाइब किया है कि आप में को पढ़ लेना अच्छे से यह मौश्ट इंपोर्टन कोश्टन है बागी एक्स्प्रिन करूंगा तो काफिस समय लग जाएगा ठीक है दूब जाएगा प्रोटीन बोलते हैं जैसे कि आपका गल्यको प्रोटीन लिप प्रोटीन नुकलो प्रोटीन ठीक है तो यह यहां तक का कोशन था आप इससे पूरे को प्रोटीन को मैं भीज़ दूँगा आपको ठीक है पीडिएफ में आप इसको पीडिएफ चाहिए तो आप इसका डाउनलोड कर सकते हैं बट इसका में बेज़ दूँगा पर भी होता है वह सकता है आप से से अधार के पूछ लिए गलोबल के रूप में आप से किसी भी त बटके जाएगा प्रोटीन्स का यह बहुत अच्छा पाठ है ठीक है इसी तरह को मैं अहीं इसे त्रही पर फैट वसा जो होती है वसा वसा का क्लासिफिकेशन करना होता है ठीक है और इनका क्या है ठीक है रास्वानिपति की रा के बारे में इनका वंदन करना है important question है यह ठीक है define the fat fat वसा क्या होती है वसा के बारे में बताइए तो नंबर में कोशन आप लोगों से आ सकते हैं देखो में पेपर की बार बता हूं तो पेपर आपको 2022 का और 2023 का अच्छे से कर लो बस 2022 कोशन है उनको अच्छे नहीं तो बहुत ज्यादे हैं वो सारी problem सोचती घेक हैं आंकों प्रोब्लम हो सकते हैं हमारी चुराइब में प्रोब्लम हो सकते हैं चिए किक इसी में हमारी स्फेर uh बग्रेट लग सकते हैं तो अभी मैंने जिसक्स किया है वह आपको यहाँ पर लिखने थी ठीक है अब आता है फैट के बारे में फेट का यह बिलेकर सिंपल में ने बताया क्लासिफ्रिक सन के बारे में चैनल इंत मैं आपका सोट दो से चेन दिन के लिए मीडयम आउर्ट से जोड़ों के लिए लॉंग होता है तोत लाज के लुग बात करें तो ओड्टुराव आज थै। बात करें आपने सुनांगा अब रहें सफाटके नाम आपने सुनांगा हाइड्रोकसी टिन पाइड्ञ के लिए तो यह इंपोर्टेंट है आप इसको आगे कर सकते थे यहां पर आप फैट के डैफिनिशन दे सकते हैं विए ना नीड सम फैट इन अवर डाइट और अने जो के हमें जो अवसकता होती है मनलब फैट के अवर डाइट में किसके लिए नेजी के लिए सम फैट और नोट गोड ओब ऊफ और ऐसलाइड अवर एड फ्राइड फूड के लिए सकतनी होती है उन्ली 10 पर से डाइट ओट होती है वो कहां से आती है फैट से आती है तो आप देख सकते हैं सब्सक्राइब के बारे में बात करें तो लिपेट से भी कोशन पूछ लेंगे लिपेट साथ और गनी कंपाउंड मेली फॉर्म दा एलकोहल और फैटी एसीड कंबाइन और टूगेदर वाई इस्टर्स लिंकेज के द्वारा ठीक है तो लिपेट्स जो लिपेट्स होता है उ यहां से जुरूर रहे गलिपेट्स कर यहां पर देखें लिए फैटी इसीडिया फैटी जो होता है जब फैट होता उससे फैटी एसीड के नाम से जानता है ठीक है फैटे एसीड आगधा फैटिक मॉन्कर लिप्टैंव मॉस्टली उप्टैन फॉमदा है तो यह दिए डे परजिन के अंदर क्या होता है सोट चेंड सच्वूरेटरी फॉर्ट फॉर्ट होता है दो से चैन कार्बन जिसके अंदर होता है तो चैन सच्वूरेटर टीक है आप देख सकते हैं वोलताइल यह जब पढ़ले ना आप लोग ठीक है फैट जुरूर पढ़के जाना फैट से इंपोर्टन जुरूर रहेंगा देख लिए ना फैट से मौली पर फैट से जुरूरे आएगा स्ट्वाट्ट फैट एसे इससे पढ़ लेना ठीक है इसने फैट इसे कौन कौन सी होते हैं ठीक है कि वह कोशन है नो कि लिक इसिड का यहां से भी कोशन आते हैं कि निकलीक इसिड क्या होता है मुश्ट इसीड नुकलेक असिड की खोज ओई थी कि नुकलेक से असिड क्या होते हैं मैक्रो मोलिकोल्स होते हैं जो कोशी गो मैं पाए जाते यह क्या करते हैं प्रीसिपेट इन दा स्टोरीरीज़ होके टांसमीशन टांसलेशन ज्रेकित इन्फ क्सधस इसके काम है यह आर्ट ہے टू टाइप्लिटिया केशिड रखॉस हरा इस तर सा рекणक्री कि डियूक्यli और आस निक नते हैं विच उन हाइड लैसे इल्ड इंद शुगर राइबो जाद डीक्स डायबो रस प्रेक्टिब ली ठीक है यानि कि जो है डीक्स अउपर जो देता है वो कौन देता है है डिए अक्समीं बात हैं आपको एक कोशन बता देताहूं दस नमबर का आपकी जो पेपर माएगा एक कोशन आईdogan क्या होता है सिंधesten क्या होता है फिANT क्या होता है डेनने की डबल है क्वाभ कोश्न आप लोगों से पुछ जाएगा चिद्र के इध़े नंबर का कोशन आएगा पहले बता रहा हूं दिन ने वाला कोशन जुरूर पढ़के जाएगा स्टुडेंट डिन ने का ठीक है कि कोशन दिखा देता हूँ आपको कि यहां पर देखिए हम लोग के मैटों की वेच न कीजिए डिन ने की दित्ते हैलिकल सरचना वाटसन जो क्रिक ने दी थी उसको बनाएए मौस्ट इंपोर्टेंट कोशन है यह दस नंबर का देख लीजिए का दस नंबर आपके आईदाम में यह जरूर रहेगा नियुकलिक फास्ट इसलेटिट जो कोशी का बगयरा होती थी उनके नुकलिस से यह वहां पर यह इसलेट की गई थी तो यह डैफिनेसन है आप लोग इसको पढ़ लेना ठीक है ज्यादा कुछ नहीं है फंक्सन फंक्सन क्या होता है डिन ने के फंक्सन क्या होते है इंपोर्टन कोशन के लिए डिन एक परमनेंट इस्टोड़ी होता है वह कैसे माल लीजिए अगर आपको ममी पापा की पैशान करने हैं तो डिन टेस्ट करते हैं आपकी किसी जैनेटिक्स अडेन्टिफिकेशन करते हैं तो डिन ने यह सब चीजे हैं आप लोग समझते होंगे डिन ने कंट्र करते हैं मैं लोग सब्चrick को केशिव नखिकेशन आपो ल तर्फेया में जो यह तो एक आपको अडिन ने करते हैं देसी अलशिक्याय दमरेंटिकेशव को फ्रॉक्तिक आपकीशन अथे स्चिए मश्गा करते हैं टे आपका रहना स्चोडिन ग्रोग हाइब और महां नहीं से कोई भी डिसोर नहीं हुआ है इस इद भी को दशया कि अ यह जिल अनिमिय वह जो होते हैं वो ठीक है डाउं सिंट्रों वगे बीमारी हो जाती है वो सब इसी के अंदर देखी जाती है देडियां के दिवारी यह फंक्शनल है डिने का डबल है लिक्स का कोशन अभी तो यह कि आइन ने के फंक्शन क्या होंता है टासप्रार्पर टास पूर्र नामने प्पूछ लेते हैं कि मेशिंजर करण चिंजर करता है मैसीज करता है आर रहने को ठीक है कि नुक्लिक एसीड के बारे में सब मियोशिस वगेर आप लोगों पढ़ी हो गया कि इंपोर्टाइंस की बात करें तो नुकलिक इसकंडर क्या की चीज़ आती है आप लोग सब पढ़ सकते हैं नायटोजन इतने परसेंट होती है वेट इतना होना चाहिए ठीक है और फास्फोरस इतना होना चाहिए ठीक है कि यह सब इंप्रेंस है नुकैलट बढक एसीड के ऐप नुकलोटाइड वोता हैं कर शूगस्फोरिक थे उतने वास्थ भी आयंज फास्फोरिक शुकलाइड बूसाएड सब्सक्राइड कि प्रेंप आप परकार तो आप देनने यह सब पढ़ लेना अच्छे से देनने का वाटर संस्क्रीक वाला जो मोडल है वो जुरूर पढ़के जाएंगा डबल करें लिक्स वाला ठीक है आप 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 नियुक्त पाएगा स्वियांट इतने समय में लेकि मैं पहरा हूं कहाँ कि डिन ने का डबल-हलेक्स मोड़त जुरूर पड़के ज़िएगा ठीक है यह ड्याइन का इस्ट्रॉक्ट्ट्ट्चर है ठीक है इस्ट्रॉक्ट्ट्रॉप पर अन्ने प्रोपर्टीज यह हैं यह सब पढ़ लेना हुआ कि मुटेशन वगे रहा तो नहीं आती है कार्भो हार्डेट से कोशन पूछन जाता है कलासिफाइए और प्रकार बताइए ठीक है इसके अंदर फ्रक्टो फॉक्रोज फॉर्मूल जुरूर पढ़े ज़िए प्रक्टोज अगर नहीं पता है तो मैं दिखा देता हूं ठीक है का कलासिफाइए करना है molecular structure के आधार पर हैता नहीं कि कुछ भी आधार पर नहीं जो पूछा उसका अधार पर को सिंद को ज्यादर लंबा नहीं कहचना है जितना आता है तो नहीं करना है को सिंद्धिक है करना है उनके लिए का बाड़िट ज़रूरी होता है जीने के लिए इनके लोग इसके अंदर इंसान हो पोदी हो यह फिर माइक्रोब जो दे आधार डाइट एंड में बीड़ फांड इंडा मैनी डिफरेंट फूर्ड सच अधा फ्रोट्स ग्रेंस वेजिटेबल सिंक लिए प्रोटेटर्स मिल्खन यांड टैबल सुगर ओके तो यह कहना है कि बहुत सारे डिफरेंट फूर्ड्स होते हैं जिन के अंदर यह पाए जाता है तो यह आउट ऑफ दा फॉर माइक्रों कार्बोहर्टेट्स प्रोटीन फैट और नुकलिक एसीड कार्बोहर्टेट्स वे पहलाद कर लेना और अट लेना कुछ भी कर लेना यह कोशन जरूरूर आएगा काव भाडिटस के बारे में मौने सैकराइट डैसे करेंड पॉलीकोसी के रेकरेड्स होता है जिसके अनदर सुगर का एक मॉलीकूल होता है जिसके अंदर गल्कोज है फ्रोक्टोज है ग्लैक टीक है इसके अदर के अवला पॉली सेकुराइट जिनके अधर दस से ज्यादा होते हैं याई कि दो से दस दस दो होते हैं और लिए को सेकुराइट होते हैं इस टार्च है गलायकोजन है और सेल्लोज है कि मुलनों यह यह मैंने क्लासिफिकेशन आपको बता जाए इस्ट्रक्चर आप लोगे से पूछा गया है इस्ट्रक्चर जरूर याद करेने का इस तरह करें बनता है कि ठीक है इस्ट्रक्चर भी पढ़कर जाएगा स्टुडेंट्स कि यह आप लोग यह आप ऐसे भी याद कर सकते हूं कोई दिकत नहीं है चाहिए लिख देना वापर तब भी आपको नमबर पूरे मिलेंगे तो देखो इम क्लासिफिक में ने बता दिया ठीक है तो यह इंपोर्टेंट कोशन है कि हम बात करने वाले स्टुडेंट्स कुछ खोशन होतेहे वेले सोट कोशण यह 9 होते में है धूरर साबुन बनता है ना साबुन बनने की जो प्रोसस होती है जो परखिरिया होता है उसे हम सैपनिफिकेशन बोलते हैं कितना प्रसेंट होना चाहिए वह वैलू पूचा है तो आगे रिस्ट करेंगे कि एलोस्टिडिक एंजयम क्या होता है डिन्यूट डिन्यूट न्यूटिशन ऑफ प्रोटिंस क्या होता है प्रोटिन का विक्रित करन होना उसे हम बोलते हैं डिन्यूटिलाजेशन होना इस्टाज क्या होता है इसके बारे में पूछेंगे नॉन इस्टाशनल अमिन एसिट क तो नंबर कहल पर पूछा जाता है पिछली पीपर पूछा गया अब में भी कल में भी आ सकते हैं कल को कल भी आ सकता है यानिके में एसीड जो हमारी बोड़ी के लिए अवसक होते हैं उन्हें बोलते हैं एमिन एसीड जो हमारी बोड़ी के लिए अवसक नहीं होते हैं उसे ब सबुनी करन के लिए अवसक पोटेसियम हाड आकसाइड सोडियम हाड़ आकसाइड के मिलिग्राम की संख्या का पतनी करती है यह ट्राइगलक्स रॉप में नमूनी में मौजूद सभी फैटी ऐसीड के और संटन आन्विक भार का एक माप होता है तो यह आप लोग दिख देत से दो नमबर आपको मिल जाते हैं बहुत ही सिंपल है यह रहा हो सकता है कि इसका फॉर्मॉला भी आप लोगों से पूछ ले साबू बराने की जो पर किरिया होती है उसे हम सापॉनिफिकेशन बोलते हैं ठीक है फॉर्मॉला की बात के लिए तो फॉर्मॉला फैट प्लस केमिकल साल्ट प्लस वाटर इस इगल टू आपका ग्लेस रोल एंड फैट एसिड या साल्ट तो इससे बनता है आपका साबून ठीक है तो यह देख लेना इंपोर्टन कोशन है यह अमीन एसिड है यह इंसेंसनल है के यह आवसक्त है हैं हमारी बॉडी के लिए जुरूरच है इनके आवसकत तो होते हैं यह हमारी बॉडीके लिए आवसक्त Нहीं है और आपका हिस्टिडाइन होता है अिसफेड सें फोलॉत ऐलिसीन होते है मैस्तीन होता है ठेकर यह सारी कि वृत न है जो सकत czyli कोई है यह सारी एंज इं इसाज के बात के अन श्ठाकिक ट्रेस्ट लेंस है किसी तरह कोई भी स्वाद इसके रिर्फन धाटा हैПрो थी उड़्ञाव्डर होता है सपीद पावडर होता है यह इन सोलीबल इंदर कोल्ड वाटर जो ठंडा पानी होता है इसके अंदर क्या होता है यह गुला नहीं होता है अलकोहल और अधर सोल्वेंट ठीक है तो ध्यान रखना स्टार्च एक पॉलिस एक्रेड है जो एक वन फॉर लिंकेज बीट्व प्रोटीन गुलकोज मौनुमोरस दा केमिकल फॉर्मूल अवदा स्टार्च यह होता है सिक्स एस्टैन ओफाइब ओके तो यह स्टार्च के परिवास हैं द्यान रखना कोशन जरूर आएगा काब और प्रोटीन फैट स्टार्च ठीक है इन से कोशन आने की जरू संभावन है दो दो नंबर में आप यहां पर देख सकते हैं प्रोटीन को गरम करने पर यह संद्रम लिया संद्सार का विलन करने मिलने पर इसकी जेवी किरे सीलता नश्ट हो जाती है यह एविली होकर सकंदित हो जाती है इस कीरे को प्रोटीन का विगरत करन कहते हैं कहते हैं कहते है कीया हो जाती है और फिल टोसके खो जाती है जिसके करणा उने के जब हो जाते है तो ईसको यह पर देख सकते हो कोई धिकत नहीं हाद रूनी चाहिए एंग्लिईस के बात करें इंग्लिस के औन प्ललीए पोद धाय, शुक्राज से करें ठीक है दे नुट्रियाजेशन प्रोटीन इंप्लिस दा इस्ट्रक्षन ओफ था ट्री इस्ट्रक्षर आफ दा प्रोटीन मॉल्ट की स्ट्रक्षर को क्या करना होता है कि डिस्टरबेंस करना होता है तो वह सारी चीज़े जो भी जो भी गटित होती है उसके अंदर उसे भी हम बोलते हैं यह आप कहा सकता है अगर प्रोटिन को अपने गरम करने के बाद क्या हो जाता है या उसमें चार मिलाया किसी तरह कामलों बगयरा मिलाया तो वह सकंदीत हो कर लिए स्टुडेंट्स एक कोशन रह गया है आपके लोग आप लोगों के लिए हैं एलुस्टरिक एंजाइम क्या होता है ठीक है यह आप लोग जुरू मुझे कमेंट बोक्स में कमेंट करें एलुस्टरिक एंजाम किसे कहते हैं अगर आपने पढ़ा है अभी तक यह साइट के अलवा किसी अन्य साइट पर एक प्रभावक अनु को बांद कर आइंजाइम का विन्य में है जिस साइट पर प्रभावक बांदता है उसे ही अरिस्ट्रक साइट या नियमक साइट के नाम से जानते हैं तो यह डाफिनेशन है हिंदी में जरूर पढ़के साइट है ठीक है जो अधर एक्टिव साइट पर डिपेंड होता है तो यह सब पढ़ लेना वाकि इतना लंबा वीडियो हो गया बहुत ठीक है तो आप लोगों कोशन पूरा पूरा पेपर में डिसकस कर दिया है यदि किसी को कोई वीडाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है अगर वीडियो को पसंद रहे तो वीडियो को लाइक जुरू कीजिए चैनल पर फर्स्ट राइम आये तो सब्सक्राइब करके जुरू जाएगा ठीक है सभी कोशन में डिसकस कर लिया है एक 2030 के कोशन हो थोड़ा सा देख लेता हूं पर 2030 का है तो एक बाद जुरूर 2230 के पेपर जुरूर देख कर जाएगा स्टुडेंट्स उन से पेपर आने में जुरूर आने की संबावना है का और बोहाड़ेट के बारे में पूचा हैं सब में आपको बता रखे हैं अर्णे का पूरा नाम इस ट्रांस्टर ने अभी बताया था क में हैं में इनाशिट डिक के पारे में बताया था आपको इस ट्रॉक्टर में आप बता दिया है मैं प्रोटीन अधे बेसी ऑफ शॉलिबिलिटी ठीक है वो जुरूर पूछेंगे वसा वसा वर तेल में क्या नतर होता है इसका क्या मैतुव हैं वसा से वसा हमारी बोडी के लिए बहुत जरूरी होते हैं फैट अब भी मेंने बताया था जो लीवर्स वगेरा डीजी जो कि रिसक्राइब ने का डबल है लिक्सी इस्ट्रक्श्र छुरूर पढ़के ज़ीए गा अप्रिज्ट्रे जुरूर आईगा ठीक है रगवर्स वर्न वितामिन के बारे में मैं ने बताया था केड़ा विटामिन के डी और ये ये क्या है फैट शॉलिबल विटामिन्स होती है राइबोज नुक्यलिक अशीड और ने टासफर और ने यह सब इंपोटेंट कोशन है ठीक है यह सारे कोशन में आपको डिसकस की हुए है आप पेपर को दुबारा भी आप देख सकते हैं लैक्टोज क्या होता है लैक्टोज को सुक्रोज सब्सक्राइब करना बड़े में आपने सुना होगा एमिन असीड का फोर्मूला पूछा है निफित निफितलिन असीडिक पूरा ना पूछा है इसका यह क्या होता है गुरूत रेगुलेटर हर्मोन होते हैं इस और लोग ठीक हैं बाकि सारे कोशन में डिसकस कर लिए हैं लोग अच्छे से जुरूर पढ़के जीजेगा ठीक है और कल के लिए आपको बैस्ट उफ लख हैं ठीक है थैंक ये थैंक आवरिवन